तो अब आए हमारे पास वरे वाह वारे वाह जी वारे वाह क्या कहना चाहेंगे आप? हेलो। तुम चाहती क्या हो? मैं जो चाहती हूँ वो तुम मुझे दे नहीं सकते शहरोज शहराज। अच्छा जी क्या हो गया? वारे वाह आप तो दिख ही नहीं रहे गीत आए हैं। हेलो गीत जी क्या हाल है आपका?
मैं ठीक हूँ जी, आप कैसी हैं?
मैं ठीक हूँ। क्या कहना चाहेंगे आप?
ये भाई साहब ये भाई साहब ने जो भी चवलें मारी हैं बैठ के यहाँ।
अच्छा इससे पहले आप स्टार्ट हो मैं आपको एक बात बता देना चाहती हूँ कि आपने मुझे कमेंट लिखा था कि मैंने आपका कमेंट डिलीट किया है।
हुँ, जी।
मैं किसी की कमेंट डिलीट नहीं करती हूँ।
जी।
वो आजकल पता नहीं क्या है YouTube पे कि वो खुद ब खुद जो है ना क्योंकि आज आजकल मास स्पैमिंग बहुत हो रही है ना मेरे चैनल पे तो कभी कभार यूट्यूब खुद ही डिलीट कर देता है चीजें फिल्टर कर देता है।
जी, I apologize for that too. जी, हुँ, हुँ। जी। जी, या एब्सोल्युटली। बिल्कुल, बिल्कुल। I I I apologize for that as well क्योंकि ऑफ कोर्स जब आपने कुछ सुनी तो
ji. नहीं नहीं you don't have to apologize मगर I wanted to clear that अपना क्योंकि भाई मैं नहीं चाहती कि गीत कपूर भी जाके गए हो मालीज एक्सपोज्ड।
या हुँ, हुँ। नहीं, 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 मैं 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 ऐसी चवलें नहीं मारता इंटरनेट पे।
<laughs>
<chuckles> मैं एक सुलझा हुआ इंसान अपने आप को समझना ज़रूरी समझता हूँ।
जी।
आपके बस मैं ये कहूँगा कि आपके प्राइवेट चैट में ये हैं जिन्होंने कुत्ते जैसे मुँह लगाया हुआ है अपना, ये मेरे से इनको भाई साहब को उनसे कोई प्रॉब्लम है। तो ये कह रहे हैं कि टकले कम बोला कर, ये ये हैं कोई, ये भाई साहब ये कोई अ, जिन्होंने कोई इमोजीज़ बनाए हुए हैं, आप पढ़ सकते हैं, गीत कम मैसेज कर और ये कि ज़्यादा लीडर मत बन।
कौन है? देखें इनको मत देखें गीत जी इन लोगों को छोड़ दो ना don't don't pay attention to people मुझे पता नहीं क्या क्या बोला हुआ है यार।
I don't know. वही।
मेरे आपने कमेंट्स पढ़े हैं?
I know जी, जी, जी।
मेरे कमेंट्स पढ़े हैं आपने? मेरे ट्विटर पे जाके देखिएगा कि इन लोगों ने क्या क्या नहीं बोला है मुझको।
जी, जी, जी।
मेरी जूती को नहीं फिक्र पड़ती।
और मैं एक बात कहूँ आपको, Last time मैंने आपको अ, लास्ट टाइम भी ये जिस वीडियो पे ज जो हमारी बात हुई थी, मैं अब भी उस पर स्टैंड करूँगा, बताता हूँ क्यों?
I don't care ji. हम्म।
देखिए, if you are an asshole, you are an asshole. चाहे आप हिंदू हो, चाहे आप मुसलमान हो, क्योंकि ये जो साउथ ईस्टर्न एशियन मेन है ना, ये सारा एक ही खित्ता है। बदतमीज़ सारे हैं, एक से बढ़कर एक।
हम्म।
ठीक है? I am also I have been a religious person मैं तो एक्स आरएसएस रहा हूँ।
हम्म।
अब मैं फिर वही कहूँगा, फिर आप कहोगे नहीं सारे एक जैसे नहीं होते कि मैंने तो कभी आपको गालियाँ नहीं निकाली। और बहुत सारे लोग हैं जो गालियाँ नहीं निकालते, क्योंकि हमारे माँ-बाप ने हमको ये समझाया कि बेटा अगर तुम किसी से डिसएग्री करते हो तो कुत्ते की तरह भौंके बिना भी कर सकते हो। अगर मुझे महलीज को कुछ बताना है या कुछ कुछ मुझे उसको करेक्ट करना है, तो मुझे उन्हें गालियाँ बकने की ज़रूरत नहीं है। मैं उनसे तमीज़ से, प्यार से, एक एजुकेटेड पर्सन की तरह बात कर सकता हूँ।
हम्म। हम्म। और मैंने भी आपको कभी गाली नहीं दी है।
एब्सोल्युटली, क्योंकि मैंने आपको कोई मौका नहीं दिया।
एग्जैक्टली।
सो, मेरा पॉइंट ये था, आप तहज़ीब आप इग्नोर नहीं कर सकते, चाहे मज़हब कहीं से भी हो। अब मैं आपको एक बात बताता हूँ, सऊदी अरेबिया, उन्होंने एक और फरमान जारी कर दिया कि बंद करो लाउड स्पीकर सारे, बंद करो इसको, नहीं करना।
हम्म।
क्यों कराया उन्होंने ये? क्योंकि अब वो उन्होंने इस्लाम के साथ-साथ पढ़ाई लिखाई भी कर ली। हर एक सऊदी का जो बंदा है उसका बेटा ऑक्सफोर्ड, कैम्ब्रिज, हार्वर्ड इनसे पढ़ के वापस आया है।
उनको नहीं अच्छा लगता।
हाँ।
वो कहते हैं यार मेरे को नहीं मार्केट करना यार, नमाज मैं दिन में पांच बार ही पढ़ूंगा, ऑफिस के अंदर रूम रखूंगा मैं नमाज के लिए अपने लिए, but I don't need to force people to listen to that shit.
Saudi Arab में बहुत ज्यादा मेरे ख्याल से सऊदी अरब में तो Pakistan से ज्यादा मुल्हिद एथियस्ट रहते हैं एक्चुअली।
हुआ ये क्यों है? क्योंकि ये जो ये जो साउथ ये जो साउथ ईस्ट एशिया के लोग हैं ना, इन्हें इस्लाम और हिंदुत्व को ज़्यादा समझ में आ गया है।
हम्म।
They have become stupid, stupid. अब ये भाई साहब ये जो बातें कर रहे थे बैठ के, इन I think यही थे या कौन थे लास्ट टाइम कि वो स्टीव जॉब जो है वो राम का भक्त है और वो हाँ।
हम्म। नहीं वो दूसरे थे, वो कोराल थे, वो कल आए थे, वो सॉरी करके गए गए मैं कुछ ज्यादा इमोशनल में बोल गया था।
ओ भाई हाँ, मतलब
नहीं नहीं उन्होंने उन्होंने अपोलोजाइज कर लिया कि मैं कुछ ज्यादा ही बोल गया था।
<laughs> तो
मुझे गालियां पड़ रही है, प्लीज डिलीट कर दो। <laughs> यार तुम लोग आते हो यहाँ पे बोलते हो मुझे, मेरे साथ पता है तीसरी चौथी दफा हुआ है, लोग आके यहाँ बोल जाते हैं, बाद में मुझे मैसेज कर रहे होते हैं माली डिलीट कर दो, माली प्लीज डिलीट।
हुँ। वही ना, पढ़ाई-लिखाई कम है पढ़ाई-लिखाई कम है, रि रिसर्च कम है। मैं आपको बताता हूँ, इनको ए मज़हब नहीं, इनको तहज़ीब की और इनको ईगो की प्रॉब्लम है। अब मैं इंडिया Pakistan की अगर आप बात बताऊं मैं आपको, इंडिया Pakistan आज आपने I think last video में आपने कहा था कि इंडियंस पाकिस्तानी से जितनी ज़्यादा नफ़रत करते हैं, पाकिस्तानी इंडियन से नहीं करते।
ईगो। हम्म।
उसके बहुत सारे रीजंस हैं and I would like love to tell you that.
ji.
26/11 के अटैक्स, पार्लियामेंट पे अटैक, कश्मीर में ये जो पीस का टाइम है, इसमें 50,000 बंदा मरा है इंक्लूडिंग मुस्लिम्स।
हम्म।
क्यों? व्हाई? कौन सा इस्लाम है ये?
देखिए ये इस्लाम इस्लाम नहीं है, जरूरी नहीं है कि इस्लाम ही है, मगर this is Politics.
एग्जैक्टली।
ये जो अटैक्स हो रहे हैं ये क्या है, पॉलिटिकल होते हैं।
Politics नहीं, ये है being an asshole, being an asshole. अगर आप मुझे ये कह रहे हो, अगर आप दुनिया में जाके वो उस दिन शाह महमूद कुरैशी साहब जो थे वो सीएनएन के बंदी जब उनकी पेंट उतार रही थी तो उन्होंने यूगर मुस्लिम के बारे में पूछा कैसे वो स्क्वीज करके उसको कश्मीर की तरफ ले गए। अकल है मतलब।
हाँ, क्योंकि it's their political agenda ना, जो उनके पॉलिटिकली उसमें फायदे में है वो उसी पे बोलेंगे सिर्फ।
बिल्कुल।
उस वक्त ही उनको इस्लाम याद आता है।
और
अभी मैंने जो आज न्यूज कवर की है ये क्या है, इन्होंने उस वक्त बोला ना इस्लाम ले आई फौरन, क्योंकि इनके इनके फायदे के लिए इस्लाम यूज कर रहे हैं ये।
बिल्कुल। हुँ।
वरना बहुत इस्लाम फॉलो कर रही हैं आप बेली डांसिंग करके बिकिनी पहन के।
एग्जैक्टली। अभी आपका बिल्कुल, बिल्कुल अभी आपने लास्ट टैग लगाया था जिसमें क्वांतलीन बलूच एक लेडी हैं, वो औरत है, वो चार बच्चों की माँ है।
जी।
मैंने पढ़ा उसके बारे में पहले कि before I say anything, she that poor woman was tortured for 5 hours.
hmm.
War crime के लेवल पे है ये कि आप किसी को 4-5 घंटे पहले आप टॉर्चर करें, फिर उसके बाद आप उसका गला दबाएं और फिर जब वो ना मरे तो उसका सर फाड़ दें। कौन सा इस्लाम फॉलो हो रहा था भाई?
हम्म।
ये क्या है? That is being an asshole. General Tikka Khan जब 1971 में बांग्लादेश पहुंचा था, जब उन्होंने कहा था जी हम तो बांग्लादेशी को Pakistan का प्राइम मिनिस्टर बनने नहीं देंगे, तो उसने क्या कहा था कि, कि मैं बांग्लादेशियों की नस्ल बदल दूंगा। हुआ था ना, मुक्ति बाहिनी बनी।
हम्म।
लोग कहते हैं काफी, उस दिन गालिब भी कह रहे थे, मैंने उनको रोका नहीं क्योंकि I don't know because some of your facts were screwed. India ने मुक्ति बाहिनी को ट्रेन जरूर करा, डेफिनेटली करा, मगर बनाया हमने नहीं।
मैं महलीज को गन- बंदूक चलाना सिखा सकता हूँ।
खैर मुझे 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 उस पे मुझे इन्फॉर्मेशन नहीं है तो मैं उस पर बात नहीं करती, मगर आज का जो टॉपिक है इस पे अगर हम थोड़ा सा स्टिक रहे ना तो प्लीज।
जी, जी, जी।
हाँ, तो आप कुछ कहना चाहोगे इस पे?
एब्सोल्युटली मैं मैं एक्चुअली मैं कुछ पहले जवाब देना चाह रहा था क्योंकि टाइम बिल्कुल ये खलील रहमान वही है ना जिसने मारवी साहिद के साथ गाली गलौज करी थी टीवी के ऊपर।
हाँ, मारवी शर्मा के साथ की थी, हाँ।
हाँ, तो ये ऐसे जो लोग हैं ना, मुझे एक तो आज तक ये बात समझ में नहीं है कि ऐसे लोग टीवी पे कैसे आ जाते हैं। मतलब कि ये हुआ ये है कि assholes have somehow ये देखिए।
ऐसे ही लोग तो टीवी पे आते हैं, तारिक जमील हो गए, ये देखें बंदर प्रेसिडेंट जो बाइडेन क्या कह रहे हैं।
हुँ। आरएसएस चड्डी वाला, ये औकात है इनकी बस। ये वो आदमी है जो अपना असली नाम नहीं डाल सकता, इसकी इतनी औकात नहीं है कि अपना असली नाम डाल के हाँ।
आप अपना असली नाम डालकर आओ ना, प्रेसिडेंट जो बाइडेन, आप भी आओ ना कॉल पे, शक्ल दिखाओ, फिर बात करते हैं हम।
हाँ। हाँ, भाई तेरे को मेरे से प्रॉब्लम है।
गीत आपका और गीत का मुकाबला करवाती हूँ मैं, ठीक है।
बिल्कुल, मेरे को मेरे से प्रॉब्लम है, come to me and talk to me in sense कि भाई अगर तेरे को भाई अगर तेरे को मेरी किसी बात से पंगा है तो ये है प्रॉब्लम।
हम्म।
आपका इन लोगों से कंपटीशन है बाय चांस या कंपटीशन नहीं कहना चाहिए but oh yes.
चलें, ओके, चलें, thank you Geet so much. I know you wanted to clear something up, it's always good to have you. फिर हम दोबारा आइएगा। मैं कल सोच रही थी आप आए नहीं कल, I was live yesterday, maybe you were busy. मैंने कहा शायद नाराज हो गए गीत जी हमसे।
या या नहीं, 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 नाराज़गी की बात है।
<laughs> ओके चले ठीक है, thank you so much.
I always या I'll leave the studio then. I'll leave the studio then. I think I'll connect with you somehow on Facebook. We can always connect later on. ठीक है जी?
Okay चलो ठीक है, टेक केयर, बाय बाय।
Thank.